हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक सागर और आप देख रहे हैं क्विक हैक हैकिंग कोर्स। अब हम बात करेंगे डिस्पोजेबल मोबाइल नंबर्स की। इससे पहले वाले लेसन में हमने ये सीखा कि डिस्पोजेबल ईमेल कैसे बनाया जाता है और कैसे काम करता है और उसकी ज़रूरत क्या होती है। सेम उसी तरीके से हम एनोनिमस रहकर कई वेबसाइट्स पर रजिस्टर करते हैं जहां पर मोबाइल number की ज़रूरत होती है। तो ऐसे केस में अगर हम अपना मोबाइल number डाल देंगे तो फिर हमारा एनोनिमस होने का फ़ायदा क्या है? फिर तो वेबसाइट को पता चल जाएगा कि हम कौन हैं, क्योंकि हमारे मोबाइल number से पता चल जाएगा, हमारी लोकेशन पता चल जाएगी। तो जो प्रोफेशनल हैकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, डिस्पोजेबल मोबाइल नंबर्स यूज़ करते हैं। जी हाँ, डिस्पोजेबल मोबाइल नंबर्स भी इंटरनेट पर मिलते हैं। आप देख रहे हैं एक वेबसाइट है जिसका नाम है S M S receive free. यहाँ पर देखिए हर आठ दिन पे अलग अलग number मिलते हैं और आप अपने वेबसाइट का वेरिफिकेशन इन नंबरों से करा सकते हैं। आप इनसे व्हाट्सएप की आईडी भी बना सकते हैं बिना अपना number दिए। और ये एक ही वेबसाइट नहीं, गूगल पर ऐसी कई वेबसाइट्स हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्या करना होगा, इस वेबसाइट्स पर जाइए, जहाँ भी वेरिफिकेशन मांगता है इनमें से कोई एक number दे दीजिए और इस पर क्लिक कीजिए एक number पर, और उसके सारे मैसेज जो वेरिफिकेशन के लिए मैसेज आएंगे वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। देखिए और भी लोगों ने और जी जो हैकर्स हैं उन्होंने ये इस्तेमाल किया हुआ है। तो ऐसे इसको इस्तेमाल करते हैं। और कई भी number होते हैं जो बिजी होते हैं, तो आप दूसरे नंबर्स को यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ें बहुत कम लोग जानते हैं। देखिए I M O code, किसी ने I M O की जो वेरिफिकेशन है वो इससे की है। देखिए क्या हो रहा है, हैकर्स क्या क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो समझ आ गया आपको कि कैसे आप मोबाइल फ़ोन की जो वेरिफिकेशन है उसको बाईपास करेंगे। ये वही तरीका है मोबाइल फ़ोन वेरिफिकेशन को बाईपास करने का। ईमेल वाला बता दिया मैंने आपको, ये फ़ोन वाला है। ठीक है, thank you.